ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। पूरे साल इंतजार करने के बाद फाइनली वो दिन आ गया है जिसको हम लोग phulera dooj कहते हैं। तो पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको बता रहा हूँ। पांच महा उपाय की बात इस वीडियो में हम लोग करेंगे। जो पहला उपाय होगा वो होगा बीमारी अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा है तो उसके लिए। दूसरा उपाय होगा आपकी कोई विश मनोकामना बहुत दिनों से अधूरी है उसके लिए होगा। तीसरा उपाय आपके घर में अगर माता लक्ष्मी का वास नहीं है उसके लिए। और चौथा उपाय होगा अगर हस्बैंड और वाइफ में बहुत लड़ाइयाँ होती हैं, बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग है तो उसके लिए होगा। पूरे उपाय को बहुत ही विस्तार से समझाऊंगा, सिर्फ सुनते जाएं और समझने की पूरी कोशिश करिएगा, ठीक है। चलो, सबसे तो पहला हमारा उपाय होगा बीमारी के लिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा। लेकिन उससे पहले आपको एक बात बता दूं कि सबसे पहले महादेव को धतूरा समर्पित किया गया था, चढ़ाया गया था, वो दिन था phulera dooj का ही दिन। तो इस दिन धतूरे का बहुत बड़ा महत्व है, समझिएगा ध्यान से। आपको जरूरत होगी मात्र एक धतूरे की, ज़्यादा नहीं लेना है, बस आपको एक धतूरे की ज़रूरत है। साथ ही साथ ज़रूरत होगी पाँच बेलपत्र की, और वो बेलपत्र कहीं से कटा फटा हुआ बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ठीक। जब देखो महादेव के शिवलिंग के पास पहुंच जाना, सुबह जाना चाहो सुबह चले जाओ, शाम को जाना चाहो शाम को चले जाओ। जो एक धतूरा आपके हाथ में है, महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए एक धतूरा समर्पित कर देना। और जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार है उसका नाम और गोत्र बोल करके आपको वहां पर खड़े होकर के प्रार्थना करनी है, ठीक। देखो, लेकिन धतूरा चढ़ाने का एक नियम होता है, जो डंडी होगी वो होगी माता अशोक सुंदरी के तरफ, और जो पत्ती का भाग होगा, कहने का मतलब जिस तरफ कांटे हैं वो आपकी तरफ होनी चाहिए। इस तरीके से समर्पित कर देना, ठीक है। यहां पर बेलपत्र समर्पित नहीं करनी है। अब देखो, जो पांच बेलपत्र आपके हाथ में है उसको ले जा करके आपको नंदी बाबा का जो उठा वाला पैर आपको दिख रहा है, कुछ बेलपत्र यहां पर समर्पित कर दें, कुछ बेलपत्र महा नंदी बाबा के यहां पर सर के ऊपर समर्पित कर दें। पांच के पांचों बेलपत्र आपको नंदी बाबा को ही समर्पित करने होंगे, जो भी व्यक्ति बीमार है उसका नाम और गोत्र बोल करके, ठीक है। ये तो बात हमने कर ली बीमारी के लिए, बहुत ही सुंदर सा उपाय है, जरूर करिएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जो हमारा दूसरा उपाय है वो है मनोकामना पूर्ति के लिए। एक चीज, इस उपाय को आप मनोकामना पूर्ति के लिए भी कर सकते हो, धन संपदा के लिए भी कर सकते हो, कर्ज मुक्ति के लिए भी कर, तीनों काम के लिए इस उपाय को कर सकते हो। थोड़ा सा बड़ा उपाय है, सामान भी ज्यादा लग रहा है तो कॉपी लेके पेन लेके नोट कर लो। स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कमल गट्टे। हमें कितने कमल गट्टे चाहिए? सात कमल गट्टों की हमें जरूरत होगी। आगे बढ़ें, फिर हमें जरूरत होगी इस तरीके से अमर बेल के कुछ टुकड़ों की, क्योंकि भैया ये तो कुछ जंगली सा पौधा लग रहा है, हम हमें कहाँ मिलेगा। देखो, किसी भी पूजा पाठ की शॉप पे जाओगे, उनसे कहना भैया हमें अमर बेल के टुकड़े दे दो, तो वो आपको बहुत ही कम पैसों में दे देंगे। सात अमर बेल के टुकड़े ले लेना, ठीक है। आगे बढ़ें, फिर हमें जरूरत होगी इस तरीके से दूध की, और वो दूध आपका गऊ माता का दूध होना चाहिए, वो भी कच्चा दूध होना चाहिए, ठीक है।
देखो फिर हमें कौन सी चीज़ की ज़रूरत है, हमें ज़रूरत होगी 7 बेलपत्र की। बेलपत्र जब भी लिया करो कहीं से कटा पिटा हुआ नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ें, फिर हमें ज़रूरत होगी इस तरीके से शमी के पत्तों की। कितने शमी के पत्ते? 7 शमी के पत्ते। यहीं पे सारा मामला फंस जाता है। बहुत सारे लोग कहते हैं भैया हमें एक शमी का पत्ता तो मिलता नहीं, आप 7 11 12 पता नहीं क्या बताते हो। देखो तो जो भी मेरे भाई बहन को 7 शमी के पत्ते नहीं मिले तो वो 7 चावल के खड़े दाने भी ले सकते हैं। ठीक है, ले लिया। अब हमें देखो कैसे करना है इस पूरे उपाय को विस्तार से समझो। क्या करना, उन सभी सामान को लेके पहुंच जाना बेल पेड़ के नीचे। ठीक, बेल पेड़ के नीचे पहुंचते ही सबसे पहला काम क्या करोगे, एक घी का दिया लंबी बत्ती का लगाओगे। ठीक, गोल बत्ती नहीं, एक घी का दिया लंबी बत्ती का, क्योंकि मनोकामना पूर्ति के लिए कर रहे हो या धन प्राप्ति के लिए कर रहे हो, लंबी बत्ती का दिया लगा दिया। अब देखो वहीं पर बेल पेड़ की ही मिट्टी से क्या करना होगा, एक पार्थिव शिवलिंग का स्वरूप तैयार करना होगा, उनका निर्माण करना होगा। जैसे भी अच्छा कर आप जैसे भी बना सकते हो, अपनी मन के भाव को रख के महादेव को इस तरीके से मिट्टी से बना देना, बेल पेड़ की ही मिट्टी से बना दिया। देखो अब जितने सामान मैंने आपको दिखाए, अमर बेल के टुकड़े, बेलपत्र, समीपत्र, है ना, जो भी चीजें, सारे के सारे अपनी कामना कहते हुए, जो भी धन की समस्या है या फिर जो भी मनोकामना है, उस कामना से आपको सारी चीजों को यहां पर समर्पित कर देना। ठीक है, समर्पित करने के बाद 2 मिनट तक श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए वहां पर प्रार्थना करना, जो भी आपके विश हो, धन संपदा मनोकामना कामना करना। जब तक वो दीपक बुझ ना जाए, जो आपने बेल पेड़ के नीचे दीपक को जलाया है, जब तक वो दीपक ठंडा ना हो जाए तब तक आपको महादेव के शिवलिंग के पास बैठ करके प्रार्थना करते रहनी है। जब वो दीपक ठंडा हो जाए, बुझ जाए, उसके बाद क्या करोगे, जो आपने यहाँ पर आ, अमर बेल के टुकड़े चढ़ाए हैं और जो आपने कमलगट्टा चढ़ाया है, उन सभी को आपको उठा लेना है। ठीक है, क्या करोगे, उन सभी को उठा लेना, बाकी किसी चीज़ को नहीं छूना है। जो आपने कमलगट्टा चढ़ाया है और जो आपने अमर बेल के टुकड़े चढ़ाए हैं, उन दोनों को ही सिर्फ उठाना होगा। बाकी शिवलिंग को उठा करके पूरा का पूरा ले जा किसी भी नदी, तालाब, सरोवर में आप विसर्जन कर देना। ठीक है, विसर्जन करके जब आप वापस आए तो जो आपके हाथ में कमलगट्टा और जो आपके हाथ में अमर बेल के टुकड़े हैं, उनको एक लाल कपड़े में आपको रख देना है। ठीक है, रख करके एक पोटली बना देना। अब यहीं पर मेरी बात सुनना, जहां पर भी आपके घर में तिजोरी हो, जहां पर भी आप अपने घर में बरकत का सामान रखते हो, पैसे रखते हो, वहां पर उस जगह पे आपको कुबेरेश्वर महादेव, अगर आपके यहाँ धन की बहुत ज्यादा कमी है तो कुबेरेश्वर महादेव के नाम से आपको इस पोटली को अपने तिजोरी में या फिर अपनी व्यापार वाली जगह पे रख देना है। अगर आपकी कोई मनोकामना है जो बहुत दिनों से अधूरी है तो इस लाल कपड़े को उठा करके आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए जहां पर आप पूजन पाठ करते हैं उस पूजन वाली जगह पे इस लाल कपड़े को आपको रख देना होगा अच्छे तरीके से बांध करके। कहोगे भैया कितने दिनों तक रखा रहने दे, सारा सवाल यहीं पे उठता है, कब तक रखा रहने दे? तो आपको ढाई महीने, कितने, ढाई महीनों तक रखा रहने देंगे।
फर्क आपको ढाई महीने के बाद खुद नजर आएगा। और उसके बाद जब ढाई महीने पूरे हो जाएं, इस पोटली को उठाएं और ले जाकर के नदी में प्रवाहित कर दें, वहां पर आपको विसर्जन कर देना है। यकीन मानिए ये phulera dooj का सबसे सुंदर उपाय है मनोकामना पूर्ति का और धन संपदा के लिए। जरूर करिएगा इस उपाय को, आपके ऊपर महादेव की कृपा हमेशा बनी रहेगी। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने तीसरे उपाय की, जो कि है धन संपदा के लिए। किसी के यहाँ माता लक्ष्मी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है तो कैसे करना है, देखो बताऊंगा इस पूरे उपाय को, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कर दें और जो भी लोग मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी, स्क्रीन पर आपको धतूरा दिख रहा है। phulera dooj का ये उपाय है तो धतूरा तो हर उपाय में आना ही आना है, तो हमको एक धतूरे की ज़रूरत होगी, ठीक है। क्या करोगे, इस एक धतूरे को अच्छे तरीके से पीला कर लेना। अरे कैसे पीला करोगे, इसमें अच्छे तरीके से क्या लगाओगे, हल्दी। इतना अच्छे तरीके से लगाना कि हरा भाग कहीं से दिखाई ना दे, इतने अच्छे से। सूखा लगाना हो सूखा लगा लो, गीला लगाना हो गीला लगा लो, ठीक है। लगा दिया और उसके बाद क्या करोगे, लेके चले जाओगे बेल पेड़ के नीचे, ठीक। बेल पेड़ के नीचे पहुंचना और पहुंचते ही सबसे पहला काम क्या करना है, इसी बेल पेड़ की मिट्टी से ही एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर लेना, ठीक। पार्थिव शिवलिंग का निर्माण किया, वहां पर बैठ करके जो भी आपको चढ़ाना हो, जो भी इच्छा हो आप चढ़ा सकते हो, लेकिन जो आपके हाथ में एक धतूरा हल्दी वाला है, उस एक हल्दी वाले धतूरे को महादेव के शिवलिंग के ऊपर आप समर्पित कर देना, अपने मन की बात कह के, जो भी धन संपदा की कमी है उसकी बात को कहते हुए, ठीक है। इतना कर लिया। करने के बाद अब जो आपने पार्थिव शिवलिंग के ऊपर हल्दी वाला धतूरा चढ़ाया है, उस हल्दी वाले धतूरे में से थोड़ी सी हल्दी निकाल करके जो आपके पास में रुमाल हो, उस रुमाल में उसी धतूरे की एक बिंदी आपको हल्दी की लगा देनी है। और इस रुमाल को ले जाकर के क्या करोगे, अपने तिजोरी में या फिर जहां पर भी आप धन रखते हो वहां पर आप इसको रख देना। और जो बाकी आपने पार्थिव शिवलिंग वगैरह का निर्माण किया है, जो भी सामान वगैरह चढ़ाया है, सब कुछ ले जाकर के किसी नदी, तालाब, सरोवर में आप प्रवाहित कर देना, वहां पर आप विसर्जन कर देना, ठीक है। धन प्राप्ति का ये हल्दी वाले धतूरे का बहुत ही सुंदर सा उपाय है, तो जरूर करिएगा, ठीक। तीन उपाय की तो हमने यहाँ पर बात कर ली। अब हम लोग चौथे उपाय की बात करते हैं, जो कि है पति और पत्नी। बहुत लोग परेशान रहते हैं, भैया हमारे पति मेरी बात नहीं सुनते, कुछ मैसेज करते भैया हमारी पत्नी बहुत ज़्यादा मतलब इतना लड़ाई करती है कि हम घर में रह ही नहीं पाते। देखो क्या, पांच बेलपत्र की आपको ज़रूरत होने वाली है और बेलपत्र हमेशा बताता हूँ कहीं से कटा नहीं होना चाहिए, बहुत ही प्यारी लेना। पांच बेलपत्र ले लेना, साथ ही साथ जरूरत होगी इस तरीके से धतूरे की। फिर से बोला मैंने कि जब भी phulera dooj का कोई भी उपाय आएगा उसमें धतूरा आपको जरूर सुनने को मिलेगा। तो एक धतूरा ले लेना, पांच बेलपत्र लेना, ठीक है। साथ ही साथ जरूरत होगी पांच शमी के पत्तों की। फिर आ गया पांच शमी का पत्ता, जिसके पास शमी पत्र नहीं है परेशान परेशान नहीं हो, पांच शमी पत्र की जगह पे आप पांच चावल के दाने भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इन सभी सामानों को लेकर पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास शाम के टाइम पे प्रदोष काल में। इस उपाय को सिर्फ और सिर्फ phulera dooj के दिन ही करते हैं, ठीक। देखो अब ये जो स्थान आपको दिख रहा है ये है माता अशोक सुंदरी का स्थान। अरे है, क्या करोगे, उन सभी चीज़ों को आपको महा जो माता अशोक सुंदरी का स्थान है, यहीं पर आपको अपने दाहिने हाथ से यहाँ पर रख देना है और इन सभी सामानों के ऊपर अपना दाहिना हाथ रख करके महादेव से अपने दिल की बात कहनी है कि हमारे पति ऐसे हैं, हमारी पत्नी ऐसी है, वो गलत रास्ते पे है या फिर पत्नी गलत रास्ते पे है, जो भी गलत रास्ते पे है, आपकी बात नहीं सुनता, आपसी आपकी रिस्पेक्ट नहीं करता, आपकी इज्जत नहीं करता, हमेशा लड़ाई करता है, आपको उनका नाम और गोत्र बोल देना है और अपना दाहिना हाथ तब तक रखे रहना है जब तक आप अपनी पूरी बात महादेव से कहना दें। ठीक है, कहने के बाद एक लोटा शुद्ध जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित करना। जो जल बहता बहता इन सभी सामानों से होता हुआ नीचे गिरने लगेगा। अपने दाहिने हाथ में इस जल को लेना और अपने दोनों आंखों पे लगा करके आप अपने घर की तरफ चले जाना। यकीन मानिए phulera dooj का ये बहुत ही सुंदर सा उपाय है, ज़रूर करिएगा। आप लोगों में हमेशा प्रेम बना रहेगा। और मैं भी यही कामना करता हूँ कि जितने भी शादीशुदा हैं, जितने भी मैरिड लड़के लड़कियाँ हैं, वो हमेशा खुश रहें, कभी भी उनके बीच में कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो, वो हमेशा अपने जीवन में आगे बढ़ते रहें। कोशिश तो कि मैंने सभी उपायों को बहुत ही विस्तार से और अच्छा समझाने की। इसके बाद भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया ना, नीचे कमेंट में पूछिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की। मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, thenaturalplanet 108। और हाँ, वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिए। जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय।